हेलो एंड वेल्कम फ्रेंड्स हमारी यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आप राजय इसकिमार और आज भी बात करने वालों कि आपके आप लैप्टॉप या कंप्यूटर में पासवर्ट कैसे डाल सकते हैं इसलिया डालना पड़ता है मैं कि आपका या ये पर्मिशन के या आपकं का अंदर लापटॉप या कंप्यूटर को को दुसरे और यूजरी नग कर सके हैं इसलिया कंप्यूटर ये लैप्टॉप में पासवर्ट डालना पड़ता है ताकि आपका सिस्टम के अंदर लैप्टॉप के अंदर जितने भी डोकुमेंट से सब सारा का सारा सुरक्षित्रे और उसे कोई देखना पाए इसलिए पासो डालना पड़ता है तो फ्रेंड्स इस वीडियो को सुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेश्ट आप हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में जो बेल करने सानों से क्लिक करके नोटिफिकेशन आउन कर दीजिए ताकि जब भी हम नहीं वीडियो अप्लोड कर दो वीडियो आपके तक असानी से पहुंच जाए तो फ्रेंड्स चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं और सबसे पहले हम कंट्रोल पैनल को ऑपन कर दीजिए जैसे कि हमारी डैस्क्ट वर्चाइब करते हैं यसे आपके डैस्क्टॉप पर कंट्रोल पैनल नहीं कर रहा है तो आप टास्ट यहां पर सर्च बॉक्स में आप टाइब करेंगे कंट्रोल पैनल जैसे कि यहाँ पर आप जैसे टाइप करेंगे तो उपर में आप देख रहें कंट्रोल पैनल आगी है आप इसे ओपन कर ले बहुत ही सिंपल एश्टेप आप से देखते जाए बहुत ही जितर साव अपना लैप्टॉप या कंप्यूटर को अपको यहां पर जाना है कि एक fermented जाने के बाद यहां एसमें रल चेंग मैसे कना तौफ्र कि यहां पीज़य करने के बाद किलिक के आपको आपको यहां आप यहां पर जैसे कि make change to deal account, आपको account time-bihab डाल सकते हैं, change कर सकते हैं, create password और password तेहां से डाल सकते हैं, change the account type, account type और change कर सकते हैं, manage another account, आपको यहाँ पे simply आपको password चेंच करने तो password चेंच करने के लिए create password पे लिक्केजी, आपकोई password अब रादे, जैसे की डाल देते हैं इसको एक वर फिर डाल देजिए और यहां पर बोल रहा है इस थी पास्वार कांटेंट्स केपिटेल लेटर ती मस्ट भी टैप इसमें आपको टाइप कर रहा है हिंट विर वीजिबल टो एवरीवन हूँ यूज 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 इस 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 आप पास्वार जैदी भूल गए तो हिंट में कुछ भी डाल सकते हैं पुछ भी बर्थ प्लेस जा अधित मतलब मदर नहीं या फादर नहीं कुछ भी आप डाल सकते हैं यहां पर कुछ भी डाल देते हैं यहां पर करते हैं किलिक करने के बाद आपका पास्वार्ड करेट हो चुका है आप इसे आफ करके आप चेक कर सकते हैं अब जैसे आपका लैप्टॉप या कंप्यूटर ओपन होगा तो आपको सबसे पहले पास्वार्ड डालना पड़ेगा उसके बाद इसके बाद ही ओपन हो बाएगा तो फ्रेंट्स इस वीडियो से जरूर आपको कुछ सिखने को मिला होगा जरूर कुछ इन्फोर्मेशन जरूर मिली होगी जदी वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइप शेयर और कमेंट जरूर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन सुबाद